विदेश मंत्रालय ने ईरान के सर्वोच्च नेता अयातुल्ला Ali Khamenei के बयान की कड़ी निंदा की है।
ईरान के सुप्रीम लीडर खुमनई के पिछवाड़े में चली है खुजली।
विदेश मंत्रालय ने कहा कि हम ईरान के सुप्रीम लीडर की तरफ से भारत में अल्पसंख्यकों के बारे में की गई टिप्पणियों की कड़ी निंदा करते हैं।
बुड्ढा चार दिन बाद जाने वाला है सीधा बहत्तर हूरों की गोद में, लेकिन उसको दिख क्या रहा है? भारत में मुसलमानों पर होने वाला जुल्म।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
ये सटकेले बूढ़े ने एक ट्वीट किया है और उसमें कहा है कि भाई जो गजा है, म्यांमार, भारत, उनमें मुस्लिम लोगों पर भयंकर वाला जुल्म हो रहा है।
ये खमेनेई जो है, इसने ये comment क्यों करा, इसको क्यों जरूरत पड़ी comment करने की? और
एक मिनट को मान ले यार, गजा में बमबारी हो रही है, म्यांमार में वो रोहिंग्या पर आ, क्या हो रहा है उनके साथ, लेकिन भारत में कौन सा जुल्म हो रहा है यार? इसने अपनी बात ही हल्की पड़वा ली, कमजोर कर ली। और इस बुड्ढे के ट्वीट से सबसे ज्यादा जो पागल हो चुके हैं ना, वो तो खुद एक पागल कौम है, वो है Pakistan. वो तो ऐसे जश्न मना रहे हैं जैसे पता नहीं उनके लिए कुछ दो चार बिलियन भीख में दे दिए हो, ऐसी खुशियां मना रहे। खैर वैसे तो भारत सरकार ने ईरान को मुंह तोड़ जवाब दे दिया है और अब इनको घसीट घसीट के भिगो भिगो के मेजर सर धोएंगे अच्छे से। तो चलिए देखते हैं।
यो यो किट्टो भाई। Syed Ali Hussain Khamenei, supreme leader of Iran ने यह बोला है कि साहब मुसलमानों के ऊपर बड़ी तशद्दुद हो रही है, बड़ा टॉर्चर हो रहा है, उनके ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है, और उनके ऊपर जो जुल्म हो रहा है वो गाजा में जुल्म हो रहा है, वो म्यांमार में जुल्म हो रहा है और भारत में भी जुल्म हो रहा है। तो यहाँ का मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स आप जानते हैं कैसे, उन्होंने वैसे ही एक स्लिंग शॉट मारा टकैक से यहाँ से बिल्कुल, और उनको बोला कि सर अपने गरेबान में झांको और दूसरे के ऊपर comment करना बंद करो। दोस्तों ये क्यों हो रहा है ना, ये जानने की जरूरत है। आप देखिए किसने क्या बोला, हमने ठोक दिया, उसने बोला हमने एनकाउंटर कर दिया, ये सारी चीजें होती रहती हैं यार जियोपॉलिटिक्स में। This is not important. वो इस वक्त क्यों बोल रहा है, उसके अंदरूनी कारण क्या है, ये खमेनेई जो है इसने ये comment क्यों करा, इसको क्यों जरूरत पड़ी comment करने की। और दूसरी चीज है कि ये इसकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स क्या है, इसके अंदर की पॉलिटिक्स क्या है, इसके बाहर की पॉलिटिक्स क्या है। ये अपने comment से लोग ये समझते हैं कि साहब हमसे नफरत करता है इसलिए बोलता है। देखिए उस लेवल पर बैठा आदमी ना मोहब्बत करता है ना नफरत करता है, वो मुनाफा देखता है। अगर जहर फैला के उसको मुनाफा हो रहा है तो जहर फैलाएगा, प्यार बांट के मुनाफा हो रहा है तो प्यार बांटेगा। अब इसने क्या करा है खामेनेई ने, ये मैं आज आपको बताता हूं। इसके पहले इसने पास्ट में कौन कौन से comment पास करे थे ये भी आपको जानना अति आवश्यक है। तो दोस्तों ऐसा है कि इस्लाम के दुश्मनों ने ये कर दिया वो कर दिया, इस्लामिक उम्मा को चुम्मा दे दिया, पता नहीं क्या क्या स्टोरी ये सुनाता है कि म्यांमार, गाजा, इंडिया में ये ये हो रहा है। मार्च 2020 में भी इसने ये बोला था, 17 सितंबर को जो दिल्ली में राइट्स हुए थे जिसमें हिंदू भी मरा मुसलमान भी मरा, इन्होंने बोला साहब मैसेकर ऑफ मुस्लिम्स हो गया। ये आप देखिए आपको क्या लगता है कि खमेनेई जो है वहां का सुप्रीम लीडर है ईरान का, उसको दो रुपए का फर्क पड़ता है? आपको क्या लगता है? मैं आपसे जानना चाहता हूं, लिखिए कमेंट्स में, आपको क्या लगता है उसको फर्क पड़ता है? हिंदू मर रहा, मुसलमान मर रहा, सिख मर, ये मुसलमान मुसलमान इस्लाम के ठेके, इनको फर्क पड़ रहा है? अगर इनमें दो टके की औकात होती है, चीन को बोलते कि बेटा पंद्रह लाख मुसलमानों को तुमने जेल में डाला है, वीगर मुसलमानों को, पूरे आलम इस्लाम सत्तावन मुस्लिम कंट्रीज हैं, किसी की जबान पे चाइना का नाम नहीं आता। ठीक है, चाइना में तीन साल के बच्चे को जेल में डाल दिया, क्या नाम है तुम्हारा? मोहम्मद, मोहम्मद नाम है, चलो जेल में। दही बहुत खाता है यार मुसलमान, इसको जेल, दही खाने के चक्कर दही बैन कर दिया था भाइयों ने। अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो आप जाके चेक करिए। जो इमाम है, बड़े बड़े मौलवी इमाम है, उनसे बोला कि क्या हराम है इस्लाम में, क्या हराम है इस्लाम में? बोला साहब सुअर खाना हराम है, नाच गाना हराम है। पहले बोला कि इसको शराब पिलाओ, शराब भी हराम होगी, हाँ जनाब, शराब पिलाओ, इसको सुअर खिलाओ, फिर इसको नचवाओ। ये फोटोग्राफ है डांसिंग इमाम्स। आप भाई साहब जाइए जरा गूगल पे और गूगल पे डालिए डांसिंग इमाम, इमेज सर्च करिए, आपको मिल जाएगा। चाइनीज ने पहले मुसलमानों के इमामों को शराब पिलाई, सुअर का गोश्त खिलाया, उसके बाद नचवाया। बोला जो तीनों चीजें हराम है तुम तीनों करोगे और अगले दस मिनट में करोगे बेटा। ये जुल्म नजर नहीं आ रहा किसी को, नहीं बोलेंगे, बिके हुए ये लोग, लेकिन फिर वो बात नहीं है दोस्तों। ये देखो मैं आपको बताता हूं बात क्या है। जब तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटा दिया, बोला कि we are concerned about Muslim situation in Kashmir, we have good relations with India, but we expect the Indian government to adopt a just policy toward. अबे हट पागल का भाई। फिर ये कहता है कि मुसलमान दुनिया है, खुलेआम यमन के, बहरीन के, कश्मीर के लोगों को सपोर्ट करे। अच्छा, ये भौंकता रहता बीच बीच में, लेकिन ये इंटेलिजेंट भौंकने वाला, ये, ये दिमाग से पैदल मत समझिएगा इसको, ठीक है ना। अब इंडियन गवर्नमेंट ने क्या बोला कि we deplore the comments made by the supreme leader of Iran. आप लोग इसको सुप्रीम लीडर कहते क्यों? ये तो पागल मौलाना है ये, और इसकी उम्र भी ऐसी हो गई है, एक पैर जो नहीं कहते लोग कि एक पैर कबर पे दूसरा केले के छिलके पे, ये किसी भी दिन चल लेगा, मैं आपको बता रहा हूं। अब दोस्तों आप समझो, जियोपॉलिटिक्स समझो आप पहले, ये बोल क्यों रहा है। ऐसा है, ये जो इजराइल और हमास की लड़ाई है ये कुछ महीने के बाद खत्म हो जाएगी। पहले आप ये बात समझ लो, आप ये बात समझ लो, ये लड़ाई जो है ये खत्म होने वाली है। ये दो हफ्ता और चल ले, दो महीना और चल ले, चार महीना और चल ले, ये खत्म होने वाली है। और ये बात ईरान को भी पता है। और ईरान ने ही पिन करा था सात अक्टूबर को पिछले साल इजराइल को, तब जाके युद्ध शुरू हुआ था। ये ईरान का करना धरना, ये आपको पता है मुझसे बेहतर, you know better than me, ठीक है जी। अब सुनिए, ये बुढ़ाऊ जो है इस वक्त क्यों बकवास कर रहा है? ये इसलिए बकवास कर रहा है, दो चीजें। पहली चीज मैं आपको एक्सटर्नल बताता हूं, फिर मैं आपको ईरान की इंटरनल पॉलिटिक्स बताता हूं, राइट। एक्सटर्नल पॉलिटिक्स ये है कि जो पानी है वो उबलता रहना चाहिए, याद रखिएगा, पानी जो है वो उबलता रहना चाहिए, हल्का हल्का सिमरिंग, वो पूरा उबाल नहीं कि बड़े बड़े बुलबुले आ रहे हैं, एक सिमरिंग होता है ना, हल्के हल्के बुलबुले आते हैं पानी में, उस लेवल पे टेम्परेचर उबलता रहना चाहिए, तभी ईरान को फायदा है। जो पानी की उबाल इजराइल और हमास के युद्ध के बीच में, या उसमें हिजबुल्लाह शामिल या हूती शामिल, कोई भी शामिल, एक्स वाई जेड, यार वो स्टोरी अब धीरे हो रही है, वो टेम्परेचर डाउन हो रहा है। अमेरिका बोल रहा है साइन करो, इजराइल एक ड्राफ्ट भेज रहा है, हमास एक ड्राफ्ट भेज रहा है, वो कह रहा है तू बेवकूफ, वो कह रहा है तू बेवकूफ, अच्छा इसमें से चार पॉइंट तुम हटाओ, चार बातचीत पे आ गए ना भाई, बातचीत पे आ गए कि तेरे चार पॉइंट हमें पसंद नहीं है, वो कह रहा है कि तुम्हारे तीन पॉइंट हमें पसंद नहीं है, नहीं ये नहीं नहीं वो तो इसको छोड़ तो उसको वो कर।
यानी कि बातचीत हो गई है, यानी कि ये बात आज नहीं तो कल नहीं तो परसों सलट जाएगी, और सलटना है ही, कोई भी युद्ध परमानेंट तो चलता नहीं है। और अमेरिका और वेस्टर्न पावर्स का बहुत प्रेशर है इसराइल और हमास के ऊपर कि इसको धीरे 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 धीरे। दोस्तों हाल ही में एक बहुत बड़ा वाकया हुआ जहां पे ईरान को एक बहुत बड़ा झटका लगा। झटका वो लगा कि जब इजराइल ने हिजबुल्लाह के ऊपर बमबारी करी और हिजबुल्लाह ने जवाब दिया तो दोनों के बीच में बातचीत हो गई। जस्ट इमेजिन, आप सोचिए, सोचिए आप हिजबुल्लाह और इजराइल आपस में बात कर रहे हैं, भाई ऐसा है मैं उस जगह बम मारूंगा तू उस जगह बम मार दियो, इस चीज को एस्केलेट करने का कोई फायदा नहीं है। समझ रहे हैं आप गेम क्या चल रहा है? अब मैं आपको इनकी इंटरनल पॉलिटिक्स समझाता हूं। अब दोस्तों आता है इंटरनल फैक्टर ईरान का। इंटरनल फैक्टर ईरान का यह है कि मसूद पेजेश्कियान जो है, he is the president of Iran, ठीक है जी। इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर क्रैश में चल लिए, उसके बाद चुनाव हुआ, चुनाव के बाद पेजेश्कियान बना यहां का प्रेसिडेंट। जब वो ईरान का प्रेसिडेंट बना दोस्तों, तो ईरान के प्रेसिडेंट बनने के बाद उसने सबसे पहले बात यह बोली कि यार वेस्ट से हमें बात करनी चाहिए। वो क्यों कह रहा है कि वेस्ट से बात? एक तो उसकी खुद की फितरत है कि बात करो सबसे, बात करके सलटाओ मामला, ये जिहाद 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 का गाजर खिला खिला के लोगों का दिमाग मत खराब करो। एक लेवल तक ये चूरन ठीक लगता है, एक लेवल तक दुनिया झेलेगी जिहाद को, फिर दुनिया उल्टा थप्पड़ मारेगी मुंह पे इतना बड़ा कि भैया गाल दांत जबड़ा सब सूज जाएगा। तो उसने बोला कि बातचीत करो, वो स्मार्ट आदमी है। दूसरी चीज इंटरनल पॉलिटिक्स की यह है कि जो आम ईरानी है वो इन पागल मौलवी मौलानाओं से परेशान है। वो याद है वो औरतें जानबूझ के जानबूझ के हिजाब निकाल के सड़क पे आ जाती हैं, जानबूझ, पता है कि पुलिस पकड़ के ले जाएगी, पता है कि औरतों की हत्या हो चुकी है ईरान में, कट्टरपंथी मुसलमानों ने मार दिया औरतों को कि तुम हिजाब नहीं पहनती, लेकिन औरतों ने बोला कि ठीक है मौत आती है तो आए, हिजाब डालो कूड़ेदान में, नहीं पहनना हमने, नहीं पहनना हमने हिजाब। यहां तक वहां पे बात हो गई है, औरतें सड़कों पे आ गई, हिजाब विजाब फेंक दिया, हिजाब पकड़ के एक ढेर बनाया, आग लगा दी, पुलिस के सामने बोला कि जाओ गोली मारनी है मार दो, हमें दो रुपए का फर्क नहीं पड़ता। ये इंटरनल चीज है। अब ईरान के अंदर पावर स्ट्रगल हो रहा है, खमेनेई और पेजेश्कियान। पेजेश्कियान है नरम दल टाइप का थोड़ा सा, ठीक है, और ये एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट है खमेनेई, ठीक है। अब खमेनेई ये चाहता है, खमेनेई की उम्र भी 80 प्लस हो गई है, 84 85 के लेवल पे जा रहा है ये, मिड एटीज में अपने ये। अब लोग कह रहे हैं कि इसके बाद कौन बनेगा, इसके बाद कौन बनेगा, हु आफ्टर हिम, राइट। ये ये किसी भी वक्त इसका गुड नाइट हो सकता है, इसके पास 10 हेल्थ प्रॉब्लम चल रही है, लेकिन फिर भी लालच इतनी है सत्ता की। तो दोस्तों दो चीजें मैंने आपको बताई, एक तो इंटरनेशनल, इंटरनेशनल ईरान का जो, ईरान का जो कंट्रोल है, वो ईरान का कंट्रोल किस चीज के ऊपर?
आखिर में मैंने सवाल इसलिए छोड़ा है क्योंकि जवाब जानने के लिए आपको जाना पड़ेगा मेजर सर के वीडियो पर। पूरा वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए और देखिए, आनंद उठाइए। पूरा वीडियो आपने देख लिया, आपके क्या थॉट्स इस वीडियो के बारे में वो comment सेक्शन में बता देना। आप अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। यो यो किट्टू भाई।
यो यो किट्टो भाई।